Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 24 नवंबर 2021 के लिए इंग्लिश की वर्कशीट है। Worksheet number 116 class four के लिए वर्कशीट है। टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ली गई है। Unit number five Helen Keller, जो कि पेज नंबर 87 पर है, उसको इसमें डिस्कस किया गया है। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Good morning students, I hope you are healthy and fine. तो हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। Read the lines given below, they are from the story Helen Keller. तो नीचे हमें कुछ लाइंस दी गई हैं, उनको हम पढ़ते हैं और ये हमें कौन सी स्टोरी में से दी गई है? हेलन केलर में से। She was often angry, वो बहुत ज़्यादा जो है गुस्सा होती थी। Sometimes she even lay on the floor and kicked her feet. कई बार तो वो ज़मीन पर लेट जाती थी और अपने पैर जो है वो उनसे लात, अपने पैर को चलाती थी, मतलब किक जैसे करते हैं ना हम, वैसे अपने पैरों को चलाती थी। Sometimes when we are angry और frustrated we behave in a manner that can hurt our loved ones. जब कई बार हम गुस्सा हो जाते हैं या हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, हमें किसी चीज़ से फ्रस्ट्रेशन यानी कि घृणा हो जाती है, तो हमें हम एक ऐसे मैनर में बिहेव करते हैं जिससे हमारे जो जो हमें प्यार करने वाले हैं हम उनको हर्ट कर देते हैं, हम उनको चोट पहुंचा देते हैं, दिल से चोट पहुंचाते हैं। We feel sad later and want to control our anger. हमें फिर बाद में बुरा लगता है और हम चाहते हैं कि हम अपने गुस्से पर काबू करें। Given below are some behaviours that help us to control our anger. नीचे कुछ हमें ऐसे बिहेवियर दिए गए हैं जिससे हम अपने गुस्से को कंट्रोल करने में हमें मदद करेंगे। Identify what should be done and what should not be done to control our anger. तो आपको इनमें से ये फाइंड आउट करना है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए अपने गुस्से को कंट्रोल जब हमें करना होता है तब। Use the words yes और नो इन the box. तो हमें क्या करना चाहिए उसके लिए हमें येस करना है और हमें क्या नहीं करना चाहिए उसके लिए हमें नो करना है बॉक्सेस में। ठीक है, तो देखते हैं। सबसे पहले जब भी गुस्सा आ रहा हो तो पहला जो बिहेवियर दिया गया है वो क्या है? I can go for a walk, कि मैं बाहर वॉक के लिए जा सकती हूँ। तो बिल्कुल आपको जब गुस्सा आए तो कोशिश करें कि आप वॉक के लिए चले जाएं। दूसरा है take deep breath and count till ten. आपको लंबी सांस लीजिए और दस तक गिनती गिनिए। तो बिल्कुल ऐसा आपको करना चाहिए अगर आपको कभी गुस्सा आता है तो। तो ये हो जाएगा येस। शाउट एंड स्क्रीम, चिल्लाना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए जब भी गुस्सा आता है, तो नो आपको इसमें लिखेंगे। Drink a glass of water, जब भी गुस्सा आए तो एक पानी का एक ग्लास पी लेना चाहिए, तो ये बिल्कुल सही है, तो येस। थ्रो ऑब्जेक्ट्स, जब भी गुस्सा आए कभी भी कोशिश कीजिए कि आप बिल्कुल भी चीज़ों को तो ना फेंकें, तो इसलिए नो आएगा इसमें। Okay.
अब क्या है, ये हमारे पास एक पिक्चर दी हुई है, ये मैन है और ये गर्ल है। तो ये दोनों आपस में क्या बातें कर रहे होंगे, आपको ये इमेजिन करके इनके जो डायलॉग्स हैं उनको लिखना है, ठीक है। तो मान लीजिए ये मैन जो है ये इस आ, इस गर्ल से पूछ रहे हैं, child where are you going, कि बेटा आप कहाँ जा रही हो। तो ये जैसे ये गर्ल रिप्लाई करती है, I am going to school uncle, कि अंकल मैं स्कूल जा रही हूँ। तो आप इन डायलॉग्स को जो है बोलकर प्रैक्टिस करेंगे और साथ में अपनी नोटबुक में भी लिखेंगे और अपने टीचर के साथ इनको शेयर करेंगे। अब अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों को उदाहरण देते हुए यह समझने में सहयोग दीजिए कि गुस्सा आने पर हम किस प्रकार अपनी बात संयम रखते हुए कह सकते हैं। आप बच्चों को ये चीज़ समझा सकते हैं कि अगर गुस्सा अगर आपको आ भी रहा है तो भी कैसे उसको कंट्रोल करके हम अपनी बात किस सामने वाले बंदे के सामने रख सकते हैं। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए सभी को छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।